Munawar Faruqui का कार्यक्रम एक बार फिर से रद्द हो गया है। बेंगलुरु के बाद अब गुरुग्राम में 17 से 19 दिसंबर के बीच कॉमेडी फेस्टिवल होना था, जिसमें मुनव्वर फारूकी पैनल में जाने वाले थे, लेकिन पैनल से अब उनका नाम हटा लिया गया है। दरअसल ऑर्गेनाइजर का ये कहना है कि मुनव्वर फारूकी का नाम आने के बाद लगातार ट्वीट के जरिए तमाम सोशल मीडिया पर इस तरीके के से पोस्ट आ रहे थे, जिसमें कलाकारों की और जनता की सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए मुनव्वर फारूकी का नाम पैनल से हटाया गया। ये तो हुई खबर की बात, लेकिन मुनव्वर फारूकी को लेकर आखिरकार बवाल क्यों मचा हुआ है ये आपको बता दें। दरअसल मुनव्वर फारूकी हमेशा से कंट्रोवर्शियल रहे हैं। मुनव्वर फारूकी जो कि गुजरात के जूनागढ़ के रहने वाले हैं, एक स्टैंड अप कॉमेडियन हैं। मुंबई में कई शोज किए और उसके बाद तमाम शहरों में इन्होंने जाकर शोज किए, लेकिन अपने शोज में हिंदू देवी देवताओं को लेकर अभद्र भाषा का इस्तेमाल करना, टिप्पणी करना, इन चीजों को लेकर ये टारगेट पर रहे। अक्सर मुनव्वर फारूकी जो है भगवान श्री राम से लेकर माता सीता से लेकर गोधरा कांड तक टिप्पणी कर चुके हैं, मजाक उड़ा चुके हैं। सुर्खियों में ये कब आए ये आपको बता दें, इंदौर में इंदौर में मुनव्वर फारूकी का एक कार्यक्रम हुआ। इस कार्यक्रम के बाद मुनव्वर फारूकी की गिरफ्तारी की मांग जो है वो तेज हो गई और मुनव्वर फारूकी को कई दिनों तक इंदौर की जेल में रहना पड़ा। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद याचिका दाखिल हुई थी सुप्रीम कोर्ट में और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद मुनव्वर फारूकी बाहर आ पाए और उस इंदौर के कार्यक्रम के बाद से ही मुनव्वर फारूकी के जो भी कार्यक्रम हुए उसमें कहीं ना कहीं वो निशाने पर रहे। एक तबका है जो मुनव्वर फारूकी को सपोर्ट भी करता है कि कलाकार है और कलाकार को आज़ादी होनी चाहिए अपनी बातों को सामने रखने की, वो स्टैंड अप कॉमेडियन है और वो कॉमेडी करते हैं। लेकिन वहीं दूसरा तबका ये भी है जो ये मानता है कि हिंदू देवी देवताओं पर इस तरीके से निशाना नहीं साधना चाहिए क्योंकि एक वर्ग विशेष की भावना आहत होती है और यही वजह है कि मुनव्वर फारूकी जो है वो अक्सर विवादों में रहते हैं। अब तक 12 शोज जो है मुनव्वर फारूकी के कैंसिल हो चुके हैं। इसी तरह की खबरों और खबरों के पीछे की खबरों के लिए आप देखते रहिए टाइम्स नाउ नवभारत का डिजिटल प्लेटफॉर्म।